Friends, welcome back. मैं doctor Asha Gavade, gynaecologist and IVF consultant, Umang hospital Hadapsar Pune से आप सभी का मैं मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत करती हूँ। बेसिकली हमारा pregnancy का week by week series almost अभी ख़त्म हो रहा है। मैं सबको thank you बोलना चाहूँगी कि आप सभी हमारे ये week by week series देख रहे, हर वीक आप एंजॉय कर रहे, उसको रिप्लाई कर रहे और उसका आपको काफ़ी फ़ायदा हो रहा है। अभी ये week by week series का लास्ट दी एंड का वीडियो मैं लेके आई हूँ कि यस फ्रेंड्स, अभी आपके नौ महीना सात दिन कंप्लीट हो चुके हैं, आपको फोर्टी वीक्स लगा है। ये वीक के एंड में आपके हाथ में आपका बेबी आने वाला है, आपकी नौ महीने की प्रतीक्षा अभी ख़त्म होने वाली है। तो आज के फोर्टी वीक के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आप में क्या-क्या नए चेंजेस रहेंगे, आपके बेबी में क्या-क्या चेंजेस रहेंगे, आपको कौन से इंपॉर्टेंट टिप्स फॉलो करने हैं, कौन से कौन से चेकलिस्ट फॉलो करने हैं। तो पहले पॉइंट पे आते हैं कि आपके बेबी में कुछ नए चेंजेस रहेंगे क्या, जो हम लोगों ने थर्टी एट थर्टी नाइन वीक में देखे कि बच्चा अभी कम्प्लीटली फॉर्म हुआ है, उसका ब्रेन है, हार्ट है, लंग्स है, इंटेस्टाइन है, किडनी है, ये पूरा कम्प्लीटली फंक्शन कर रहे हैं अभी अच्छे से। ब्रेन का ग्रोथ अच्छे से बढ़ रहा है, बच्चे के बॉडी पे फैट डिपोजिशन बढ़ रहा है, उसकी वजह से बच्चे का वेट बढ़ रहा है। लेकिन इम्पॉर्टेंट नया चेंज क्या रहेगा कि बच्चे के स्किन के ऊपर का जो प्रोटेक्टिंग लेयर था, जिसको हम लोग वर्निक्स कैजियोजा बोलते हैं, वो अभी ऑलमोस्ट कम्प्लीटली डिसअपियर हो चुका है। बच्चे की पिंक कलर की स्किन अभी ड्राई दिखने लगती फोर्टी वीक्स के एंड में, क्योंकि आप अभी डेट क्रॉस कर रहे हैं, इसको पोस्ट डेटिज्म बोलते हैं हम लोग। बच्चे के जो फिंगर के नेल्स रहते हैं, वो नेल जो है वो नेल टिप को क्रॉस करने लगते हैं, बियॉन्ड जाने लगते हैं। जैसे कि हम लोग बोलते हैं कि नेल्स अपने ग्रो हो गए, अभी हम लोग को नेल कटर से कट करना है, वैसे बच्चे के नेल्स अभी नेल टिप के बियॉन्ड ग्रो होने लगते हैं। ये भी एक पोस्ट डेटिज्म का साइन है। दूसरा इम्पोर्टेंट एक नया चेंज रहेगा कि बच्चे के हेड की साइज़ और आपके पेल्विस की साइज़ अगर मैच हो गई तो हेड बच्चे का पेल्विस में अच्छे से एंटर रहता है, जिसको हम लोग एंगेजमेंट बोलते हैं। तो इसकी वजह से आपका टमी थोड़ा नीचे उतरेगा, जिसको लाइटनिंग बोलते हैं हम लोग, आप थोड़ा कंफर्टेबल फील करेंगे और ये आपके लेबर पेन शुरू होने का एक इम्पॉर्टेंट साइन रहेगा। तो आइए मम्मीज देखते हैं कि आप में क्या-क्या नए चेंजेस रहेंगे। फोर्टी वीक्स जो है काफ़ी डिस्कम्फर्ट वाला वीक रहता है, आप हर दिन काउंट करते रहते कि अभी मेरी डिलीवरी कब हो जाएंगी। डिस्कम्फर्ट रहता है आपको, आप उठ नहीं पाते, आप बैठ नहीं पाते, आपको करवट चेंज करते वक्त काफ़ी बैक पेन होता है, शायटिका यानी लेग्स तक वो पेन जाता है, प्यूबिक पेन होता है, आपके पैरों का स्वेलिंग काफ़ी बढ़ता है, लेग क्रैम्प्स रहते हैं, आपको वीकनेस रहता है। इन जनरल आपको लगता है कि अभी जल्दी से जल्दी मेरे डिलीवरी हो जाए, लेकिन ये टाइम पे आपको एक दो तीन इंपॉर्टेंट चेंजेस पे ध्यान रखना है। सबसे इम्पोर्टेंट बोलते हैं हम लोग बेबी मूवमेंट। जनरली 37 या 38 वीक का डॉपलर अगर अच्छा रहा तो हम लोग आपको एंड तक यानी आपके डिलीवरी डेट तक, ईडीडी तक बोलते हैं रुकने को। ईडीडी यानी आपके 40 वीक्स का एंड। तो ये टाइम पे आपके बेबी के मूवमेंट आपके कंपैरेटिवली थोड़े कम होते हैं, लेकिन आपको स्टिल आपके बेबी मूवमेंट ट्रैक करते रहना है, बेबी मूवमेंट पे ध्यान रखना है। और एक नया चेंज रहेगा कि आपके जो फॉल्स लेबर पेन बोलते हैं हम लोग, ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन, वो अभी काफ़ी पीक लेवल पे रहते हैं, उनका फ्रीक्वेंसी बढ़ता है और ड्यूरेशन भी बढ़ता है। तो ये ब्रैक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन आपके बढ़ते हैं, इसको आपको ट्रू लेबर पेन से डिफ्रेंशिएट करना है, आपको ट्रू लेबर पेन के वीडियो देखने हैं। और अगर आपको ये पेन कंटिन्यूस पाँच छः घंटे के लिए आ रहा है, आप डिस्कम्फर्ट महसूस कर रहे हैं, आपको पेन लग रहा है, बैक पेन लग रहा है, आपको सहन नहीं हो रहा है, तो जाके आपको तुरंत आपके डॉक्टर से मिलना है। कभी-कभी आपको वाटरी डिस्चार्ज स्टार्ट होता है, जिसको हम लोग वाटर बैग ब्रेक होना बोलते हैं, उस केस में भी आपको आपके डॉक्टर से जाके मिलना है। ये टाइम पे आपका सर्विक्स सॉफ्ट होने लगता है, शॉर्ट होने लगता है और डायलेट होने लगता है, तो इसकी वजह से आपको ऐसे वाइटिश या ब्राउनिश स्टिकी डिस्चार्ज शुरू होता है, जिसको शो बोलते हैं हम लोग, जो बहुत ही पॉजिटिव साइन रहता है नॉर्मल डिलीवरी के लिए। तो ये भी आपको एक नया चेंज दिखता है। एक नया सिम्टम रहता है 39-40 वीक्स में, आपके नेक के अराउंड फैट डिपोजिशन काफ़ी बढ़ा हुआ रहता है, तो इसकी वजह से एक तो आप रात को ठीक से सो भी नहीं पाते और जब भी आपको नींद लगती तो आप खराटे लगाते हैं, जिसको स्नोरिंग बोलते हैं, तो ये चीज़ आपके हस्बैंड अच्छे से नोटिस करते हैं। तो ये 39 वीक्स या 40 वीक्स में आपको ये काफ़ी नए चेंजेस दिखेंगे। तो आइए फ्रेंड्स देखते हैं कि ये वीक में आपको कौन सी चेकलिस्ट फॉलो करनी है। चेकलिस्ट आपको हॉस्पिटल बैग रेडी रखना है, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर आपके पास में रखने हैं, फाइनेंशियली आपको रेडी रहना है, आपका हॉस्पिटल का फाइल, स्टेम सेल बैंकिंग का फाइल, इंश्योरेंस का फाइल सब रेडी रखना है। और आपको बेबी रिलेटेड जो भी आपका शॉपिंग अगर बाकी होगा तो वो ऑनलाइन शॉपिंग करके सब फिनिश करना है, सब चीज़ें रेडी रखना है। तो ये वीक के एंड में या ये वीक में आपको कौन से टिप्स फॉलो करने हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीक है फ्रेंड्स ये। ये वीक में मैक्सिमम एक्सीडेंट होते हैं, काफ़ी सारे पेशेंट जिद करते हैं कि हम लोग को डिलीवरी डेट तक वेट करना है, हम लोगों को स्पॉन्टेनियस लेबर पेन स्टार्ट होने तक वेट करना है। फ्रेंड्स आप वेट कर सकते हैं, लेकिन आपका 37 या 38 वीक का डॉपलर नॉर्मल है तो मानो आपके बच्चे के अराउंड का पानी अच्छा है, बच्चे का वेट अच्छा है, बच्चे के अराउंड का या बच्चे का ब्लड फ्लो अच्छा है, तो आप अच्छे से डिलीवरी डेट तक वेट कर सकते हैं आपको लेबर पेन शुरू हो रही है या नहीं। लेकिन अगर आपके बच्चे के अराउंड का पानी कम है, बच्चे का वेट कम है, या बच्चे के नेक के अराउंड कॉर्ड फंसे हैं, दो टू लूप ऑफ कॉर्ड बोलते हैं हम लोग, या आपको pregnancy में हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है, लीवर की बीमारी है, या कोई भी आपको हाई रिस्क है, आप ट्विन pregnancy हो, IVF कंसेप्शन है या आईयूआई कंसेप्शन है, तो उस केस में आप ज़्यादा खींचातानी मत करो। अगर आपको लेबर पेन शुरू नहीं हो रहे तो आप जाके एडमिट हो जाओ, क्योंकि ये 39 टू 40 वीक ये बहुत ही हाई रिस्क वाला वीक रहता है। ये टाइम पे कभी-कभी बच्चा पॉटी पास कर देता है, वो पॉटी एस्पिरेट कर सकता है, जिसको म्यूकोनियम एस्पिरेशन बोलते हैं हम लोग। बच्चा कभी-कभी हाथ में कॉर्ड पकड़ता है, वो कॉर्ड बच्चे के नेक में फंस जाता है और सडन एक्सीडेंट हो जाते हैं। बहुत सारे लोगों से आपने स्टोरी सुनी होंगी कि एंड में मैं जब डॉक्टर के पास पहुंची तो डॉक्टर ने बताया बच्चे के हार्ट बीट स्टॉप हुए। तो ऐसे कुछ तो एक्सीडेंट हो जाते। तो आपको स्ट्रिक्टली यानी स्ट्रिक्टली आपके डॉक्टर के परमिशन से ही 40 वीक्स तक वेट करना है। अगर आपके डॉक्टर बोल रहे हैं कि आपका सब अच्छा है तो आप 100% आपके ईडीडी तक वेट करो, आपको लेबर पेन स्टार्ट हो रहे हैं या नहीं वो देखो। लेकिन अगर आपकी डेट क्रॉस हो गई, मानो आपको 40 वीक्स कंप्लीट हो गए, तो आप अननेसेसरी घर पे जिद करके मत बैठो, कुछ एक्सीडेंट हो सकता है, उसकी जगह पे आप जाके एडमिट हो जाओ, इंडक्शन ऑफ लेबर स्टार्ट करो, आर्टिफिशियली लेबर पेन स्टार्ट करो, आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो जाएगी। ज़रूरी नहीं कि आपका सिजेरियन ही होगा, लेकिन आपको डिलीवरी करके लेना है आपके बेबी के लिए। और इन जनरल ये वीक में आपको सबसे इम्पोर्टेंट आपके बेबी मूवमेंट पे ध्यान रखना है। आपको थोड़ा भी लगा बेबी मूवमेंट कम हो रहे या एकदम से बेबी मूवमेंट बढ़ गए तो आप तुरंत जाके आपके डॉक्टर को रिपोर्ट करो, एनएसटी करके ले लो या सोनोग्राफी करके ले लो या आपके डॉक्टर से बच्चे के हार्ट बीट चेक करके ले लो। बाकी जो रूटीन हम लोग टिप्स बोलते हैं थ्रू आउट pregnancy, आपको पानी काफ़ी लेना है, डाइट चार्ट फॉलो करना है, मेडिसिन टाइम पे लेने हैं, आपके विजिट मिस नहीं करने हैं और एक्सरसाइज सबसे इम्पोर्टेंट पेल्विक एक्सरसाइज करते रहना है जो आपको नॉर्मल डिलीवरी के लिए 100% हेल्प करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अपना जो आज का 40 वीक्स का वीडियो है, जो कि आपकी 9 महीने की प्रतीक्षा अभी ख़त्म होने वाली है, आपका सरप्राइज़ गिफ्ट लड़का है या लड़की है आपके हाथ में आने वाला है। वो वीक अगर आपको पसंद आया होगा, वो वीक का वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगा होगा, तो आपके जो भी रनिंग प्रेग्नेंट फ्रेंड्स थे जो अभी डिलीवरी होने वाली है जिनकी, उनके साथ वो वीडियो शेयर करो, उनको भी देखने को बोलो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और हमारी वीक बाय वीक सीरीज़ ऐसे ही आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करो। धन्यवाद।